आज हम एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी के बारे में बात करने वाले हैं, हार्ट अटैक के बारे में। अब मलेरिया, डायरिया का ज़माना चला गया है। हार्ट अटैक दुनिया का नंबर वन किलर है और भारत का भी। लेकिन भारत के लिए चिंता की बात ज़्यादा है और वो बात इसलिए है क्योंकि भारत में यंग लोगों में हार्ट अटैक बहुत बढ़ रहा है। पहले कभी ये बीमारी 50 पार के लोगों की होती थी, लेकिन आजकल 25 परसेंट से ज़्यादा मामले ऐसे हो रहे हैं जो 40 से कम उम्र के लोगों को हो रहे हैं और इन्हीं की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ भी रही है। तो इसलिए हमें हार्ट हेल्थ पे ध्यान देना है, हार्ट अटैक के प्रिवेंशन पे ध्यान देना है और ये जो मेरा वीडियो जितना बुज़ुर्ग लोगों के लिए है उससे कहीं ज़्यादा यंगस्टर्स के लिए है। हार्ट हेल्थ या हार्ट अटैक प्रिवेंशन पे ध्यान देने की ज़रूरत इसलिए भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि कई दफ़ा हार्ट अटैक आपको सेकंड चांस नहीं देता है। पहले अटैक में ही डेथ हो सकती है और अगर डेथ ना भी हो तो हार्ट में कुछ ना कुछ परमानेंट डैमेज हो जाता है, इसलिए हमें इसके प्रिवेंशन पे ध्यान देना है। और एक तीसरा कारण प्रिवेंशन पे ध्यान देने का ये है कि जितनी ख़तरनाक ये बीमारी है उतने ही ख़तरनाक इसमें व्यापारी भी हैं। तो हमें कोशिश ये करनी है कि हमारा हार्ट नेचुरली बहुत स्ट्रांग रहे, बहुत हेल्दी रहे, हम इसके प्रिवेंशन पे काम करें। तो ये जो पूरी बात है हार्ट से रिलेटेड, ये हम तीन हिस्सों में पूरी करेंगे। पहले हिस्से में हम बात करेंगे कि हार्ट अटैक क्या होता है, क्यों होता है। दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि क्यों एंजियोप्लास्टी या बाईपास कराने के बावजूद भी हार्ट अटैक आ जाता है। और तीसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि हार्ट को कैसे हेल्दी रखें, हार्ट अटैक को कैसे प्रिवेंट करें। यहाँ मैं एक गुजारिश करना चाहता हूँ और बल्कि चेतावनी भी देना चाहता हूँ कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो ये तीनों पार्ट देखें और बल्कि मैं ये कहूँगा कि दो दो तीन तीन बार देखें, तब आप इस चीज़ को ठीक से पकड़ पाएंगे। हल्की फुल्की नॉलेज ख़तरनाक हो सकती है। तो आइए शुरू करते हैं। तो पहली चीज़ हम ये समझने की कोशिश करें कि हार्ट अटैक क्या है और क्यों आता है। तो टेक्निकली हार्ट अटैक वो कंडीशन है जबकि आपके हार्ट को कहीं ब्लड सप्लाई बाधित हो जाए। देखिए, पूरे शरीर को खून चाहिए, शरीर खून से ही चलता है और पूरे शरीर में खून भेजता है हार्ट, लेकिन हार्ट को खुद अपने चलने के लिए भी खून चाहिए। तो हार्ट में जो अपनी ब्लड सप्लाई पहुंचती है वो पहुंचती है कोरोनरी आर्टरीज़ के माध्यम से। तो कभी कोरोनरी आर्टरीज़ में अगर कोई ब्लॉकेट आ जाए, कोई रुकावट आ जाए, तो फिर हार्ट अटैक होता है। और डिपेंड करता है कि ये ब्लॉकेट कैसा है। अगर ब्लॉकेट हल्का फुल्का है तो थोड़ा सीने में दर्द होगा या घबराहट हो सकती है, लेकिन अगर ब्लॉकेट बहुत ज़्यादा है तो फिर डेथ भी हो सकती है। और इस ब्लॉकेट के तीन कारण हो सकते हैं। पहला कारण कहलाता है आर्टेरियल स्पाज्म। आर्टेरियल स्पाज्म का मतलब होता है कि आर्टरी अचानक अपने आप सिकुड़ जाती है थोड़ी देर के लिए।
इसके कई कारण हो सकते हैं। एक बड़ा कारण तो इसका स्मोकिंग, तंबाकू या गुटखा वगैरह है। इसके अलावा ठंड से हो सकता है, स्ट्रेस से हो सकता है, कुछ केमिकल्स की वजह से भी हो सकता है और कुछ दवाइयाँ भी ऐसा झटका देती हैं। हार्ट अटैक का जो दूसरा कारण है वो कहलाता है आर्टेरियल कैल्सिफिकेशन। होता यह है कि आर्टरीज़ में कैल्शियम जमा होने लगता है और ये कैल्शियम उन लोगों को ज़्यादा जमा होता है जो कि कैल्शियम सप्लीमेंट, कैल्शियम की गोलियां वगैरह लेते हैं, या फिर उन लोगों को जो कि बहुत इंडोर रहते हैं, धूप में बहुत कम जाते हैं और जिनका विटामिन डी कमज़ोर है। और उनके केसेस में ये होता है कि उनका कैल्शियम हड्डियों से निकल के हार्ट में और दूसरी आर्टरीज़ में जाके जमा होने लगता है, तो उससे भी हार्ट अटैक की संभावना बढ़ती है। और हार्ट अटैक की संभावना बनने का तीसरा बड़ा कारण है कोलेस्ट्रॉल प्लाक। हार्ट के अंदर कोलेस्ट्रॉल, हार्ट की आर्टरीज़ के अंदर कोलेस्ट्रॉल का जमा हो जाना। इसके बारे में आपने बहुत सुना होगा, लेकिन इसके बारे में जो कहानियाँ कही गई हैं वो हकीकत से थोड़ा अलग हैं। और वैसे हम कोलेस्ट्रॉल के बारे में एक वीडियो ऑलरेडी कर चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं कोलेस्ट्रॉल से जुड़ी हुई चीज़ें कुछ दोबारा कह देना चाहूँगा। तो हमें ये समझना है कि कोलेस्ट्रॉल शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है। कोलेस्ट्रॉल से कई हार्मोन्स बनते हैं, particularly sex hormones. Cholesterol vitamin D का प्रिकर्सर है, विटामिन डी कोलेस्ट्रॉल से ही बनता है। कोलेस्ट्रॉल हर सेल मेम्ब्रेन में होता है, कोलेस्ट्रॉल ब्रेन में होता है और एक कोलेस्ट्रॉल का बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है रिपेयर का। तो शरीर में अगर कहीं इन्फ्लेमेशन है, कहीं टूटन है, कहीं इंजरी है, तो बॉडी वहाँ सबसे पहले कोलेस्ट्रॉल पहुँच भेजती है, एक तरह से थोड़ा पैच वर्क करने के लिए। तो शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है इस वजह से कि अगर अंदर कोई इन्फ्लेमेशन है, अगर अंदर कोई इंजरी हो रही है तो। और हमारी डाइट से कितना कोलेस्ट्रॉल जा रहा है इससे कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि शरीर का 90% कोलेस्ट्रॉल अंदर ही बनता है। तो खून में कोलेस्ट्रॉल कम करके हार्ट अटैक को प्रिवेंट करना एक्चुअल में बिल्कुल निरी बेवकूफ़ी है। और ये जो कोलेस्ट्रॉल कम करने की दवाई है ये सिर्फ 1% लोगों पे कारगर है और 100% लोगों पे इसके एडवर्स इफ़ेक्ट हैं। और इसका एडवर्स इफ़ेक्ट बहुत ही ख़तरनाक है, ये मस्कुलर एजिंग करती है और हार्ट भी एक मसल है, तो अल्टीमेटली ये खुद हार्ट को वीक करती है। तो इस एपिसोड से मैं कहूँगा कि आप तीन चीज़ें ड्राइव करें। पहली चीज़ ये कि अगर आप कैल्शियम सप्लीमेंट ले रहे हैं तो वो कैल्शियम सप्लीमेंट लेना बंद कर दें। अगर ये आपको किसी डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किए हैं तो आप डॉक्टर के पास जाएं और उनसे कहें कि कहीं ऐसा तो नहीं या हड्डी में जाने की बजाय ये कैल्शियम मेरे हार्ट में चला जाए।
दूसरी चीज़, अगर आप कोलेस्ट्रॉल कम करने वाली दवाई ले रहे हैं तो भी अपने डॉक्टर के पास जाएं और उनसे निवेदन करें कि क्या आप वाकई उन वन परसेंट लोगों में शामिल हैं जिनको इस दवाई से कुछ फ़ायदा हो सकता है। ये जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का जो रीज़न होता है, ये शरीर के अंदर की इन्फ्लेमेशन या सूजन है और इसको करने में जो बड़ा योगदान होता है वो इन्फ्लेमेटरी फूड का होता है। और कुछ फूड है जो ज़्यादा इन्फ्लेमेशन करता है, उनमें नंबर वन पे आती है शक्कर। और जब मैं शक्कर की बात कर रहा हूँ तो इसमें गुड़ भी शामिल है, शहद भी शामिल है। शक्कर के अलावा गेहूँ, दूध और सोयाबीन का तेल भी काफ़ी इन्फ्लेमेटरी होता है, तो इन चीज़ों से हमें बचना चाहिए। लेकिन दूध से हमें अपना मोह कम करने की खासी ज़रूरत है। यहाँ मैं भारत और चाइना का कंपैरिजन पेश करना चाहूँगा। देखिए, भारत हार्ट अटैक के मामले में दुनिया पे नंबर वन पे है और चाइना करीब करीब बॉटम में है। चाइना में बहुत कम हार्ट अटैक होते हैं, ना के बराबर होते हैं। और दोनों कंट्रीज़ की फूड हैबिट में दूध एक मेजर डिफरेंस है। भारत में जहाँ गाय भैंस के दूध की बहुत महिमा है, चाइना में लोग सिर्फ अपनी माँ का दूध पीते हैं, उनको जानवरों का दूध पीने में कोई रुचि नहीं है।